Hmm, veg or non-veg, which is better? What do you think? Veg is better or non-veg is better? अरे यार, अच्छा आप लोग मुझे एक बात बताइए, vegetarian लोग ज़्यादा हेल्दी होते हैं या Non-Vegetarian? इस बात को लेकर बहुत सारी बहस होती है, लेकिन अभी तक रिजल्ट सामने नहीं आया। अभी तक कोई पूरी तरीके से ये नहीं बता पाया कि vegetarian diet अच्छी होती है कि Non-Vegetarian diet अच्छी होती है। आज की वीडियो में हम इसी बात पर चर्चा करेंगे। आप में से जो लोग भी ये जानना चाहते हैं कि vegetarian diet अच्छी है या Non-Vegetarian, वो इस वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपके काफ़ी सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए आज के डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं without waste time. Veg versus non veg, आज की लड़ाई इसी बात पर है। आपको क्या लगता है? आप लोगों की जो भी राय हो आप लोग कमेंट बॉक्स पर लिख कर दीजिए। हम देखना चाहते हैं कि कितने लोग vegetarian को सपोर्ट करते हैं और कितने लोग नॉन वेज को सपोर्ट करते हैं। जब तक हम कुछ ऐसी बातों को जानेंगे जो काफ़ी सारी रिपोर्ट में पब्लिश की गई है। आपको पता है, हाल फिलहाल में एक न्यूज़ आई थी जिसमें एक यूट्यूब की इन्फ्लुएंसर जिन्होंने vegan diet को फॉलो किया और vegan diet को फॉलो करने के बाद उनकी बॉडी के अंदर मिनरल्स और विटामिन्स की कमी हो गई, जिसके कारण उनकी डेथ हो गई। उनकी डेथ के बाद ये न्यूज़ हर जगह वायरल हो गई कि ऐसी डाइट का सेवन नहीं करना चाहिए। फिर इसी तरीके की एक और न्यूज़ फैली जिसमें Non-Vegetarian के बारे में बताया गया कि Non-Vegetarian diet लेने से आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं, ये cancer कॉजिंग है। इसके बाद नॉन वेज की बुराइयां शुरू हो गई, लोग उससे डरने लगे। लेकिन हद तो तब हो गई जब vegetarian diet के लिए भी ये न्यूज़ आने लगी कि vegetarian diet को फॉलो करने से आपकी बॉडी के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व और बहुत सारी कमी हो जाती है, यानी आपकी बॉडी में बहुत सारी बीमारियां हो जाती है। इसके बाद लोग vegetarian diet से भी डरने लगे। तो अब क्वेश्चन उठता है, आखिर कौन सी डाइट फॉलो करें? वीगन वाली डाइट के लिए आप लोग बुराइयां करते हैं, आप लोग Non-Vegetarian diet के लिए बुराइयां करते हैं, veg diet के लिए भी आप लोग बुराइयां करते हैं। तो आखिर कौन सी डाइट लेनी चाहिए ताकि हम खुद को हेल्दी रख पाए? ये क्वेश्चन I am sure आप लोगों के माइंड में भी होगा और कई बार तो ये मेरे माइंड में भी आता है। जिस हिसाब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अलग-अलग तरीके से रूमर्स को फैलाया जाता है और उसे क्रिटिसाइज़ किया जाता है, इसे देखने के बाद तो हर चीज़ खाने से डर लगने लगा है। अगर हम vegetarian diet को फॉलो करेंगे तो भी हम बीमार पड़ते हैं, अगर हम नॉन वेज को फॉलो करते हैं तो भी हम बीमार पड़ते हैं, अगर हम vegan diet को लेते हैं तो भी हम बीमार पड़ते हैं। तो आखिर हमें क्या खाना चाहिए जिससे हम खुद को हेल्दी बना पाएँ? आज की इस वीडियो में हम जानेंगे आखिर इंडियन लोगों के लिए ऐसी कौन सी डाइट लेना सबसे अच्छा है, हमारे कल्चर के अकॉर्डिंग ऐसी कौन सी डाइट अगर हम फॉलो करेंगे जिससे हम लंबे समय तक खुद को हेल्दी बना सकते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम एक बात आपको क्लियर कर दें, ये क्वेश्चन सुनने में जितना इजी लग रहा है इसका आंसर देना उतना इजी नहीं है। हर किसी की बॉडी टाइप डिफरेंट होती है, हर किसी का कल्चर डिफरेंट होता है, उनकी लाइफ को जीने का तरीका अलग होता है। तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि एक ही शूज़ को सबको फिट कराने की कोशिश करो, ऐसा करना पॉसिबल नहीं है। कोई सही नहीं होता, कोई पूरी तरीके से गलत नहीं होता। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर कोई ऐसी कम्युनिटी है जहाँ पर नॉनवेज खाया जाता है शुरू से, तो आप उनको गलत नहीं कह सकते। उनकी बॉडी ऐसे खाने के लिए ही बन गई है, यानी उनकी बॉडी के अंदर जो इन्वॉल्वमेंट है वो ऐसे फूड के लिए बिल्कुल सही है। आप उन्हें ये नहीं कह सकते कि आपको सिर्फ वेज ही खाना है। ऐसा करने से शायद वो कुछ टाइम के लिए बीमार भी हो जाएंगे। इसलिए हर फूड हर व्यक्ति के लिए करेक्ट नहीं होता, हर फूड हर व्यक्ति के लिए रॉन्ग नहीं होता। अब आप एक एग्जाम्पल से इस बात को समझिए। हम एक ऐसे व्यक्ति को इमेजिन करते हैं जिनको दूध से एलर्जी है। अगर आप उन्हें दूध पिलाना चाहेंगे तो उनकी बॉडी के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन यहाँ पर दूध तो अमृत माना जाता है ना, तो वो उनको सूट क्यों नहीं कर रहा? क्योंकि उनकी बॉडी टाइप डिफरेंट है। इसी तरीके से हर फूड हर व्यक्ति पर सूट करे ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप लोगों को हमेशा अपने कल्चर को देखकर, अपने लोकल एरिया में जो भी फूड ग्रो होता है उसको देखकर उस फूड को सिलेक्ट करना चाहिए। ऐसा खाना आपकी बॉडी के लिए एकदम परफेक्ट है। I am sure आप लोग इस बातों को समझ रहे होंगे। चलिए इस बात को एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। आप लोगों को नमक के बारे में क्या लगता है? नमक हमें खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए? I am sure आप में से काफ़ी सारे लोग बोलेंगे नमक को हमेशा लिमिटेड अमाउंट में खाना चाहिए, राइट? जो कि बिल्कुल बेसिक नॉलेज है। लेकिन यही नमक एक पेशेंट के लिए बहुत अमृत का काम भी कर सकता है और यही नमक एक पेशेंट के लिए जहर की तरह भी यूज़ किया जा सकता है।
अगर किसी का बीपी हाई है तो ऐसे पेशेंट को नमक हमेशा कम खाना चाहिए, करेक्ट? अगर वो कम खाएंगे तो वो हेल्दी रहेंगे। लेकिन अगर किसी पेशेंट का बीपी लो है तो उन्हें स्पेशल पानी के अंदर नमक को घोल करके दिया जाता है। इस कंडीशन में यही नमक अमृत की तरह वर्क करता है, यानी नमक वही है लेकिन कंडीशन के अकॉर्डिंग उसने वर्क किया। ठीक वैसे ही नॉन वेज और veg diet के साथ है। एक ऐसे बॉडी बिल्डर जो अपनी बॉडी को बिल्ड करना चाहते हैं और उनके पास रिसोर्सेज बहुत कम हैं, तो ऐसी कंडीशन में अगर वो नॉन वेज को चूज़ करते हैं तो उनकी बॉडी के अंदर अच्छे अमाउंट में प्रोटीन जा पाएगा, वो भी बहुत ही कम प्राइस में। लेकिन वहीं पर अगर हम दूसरे साइड vegetarian diet को कंपेयर करें तो ऐसा करने के लिए उनको काफ़ी सारे पैसे को खर्च करना पड़ेगा। उनको डेयरी प्रोडक्ट को लेना होगा, प्लस लेग्यूम्स, लेंटिल, इन सब का ज़्यादा मात्रा में सेवन करना होगा। उसके बाद भी अपने फूड को अलग-अलग तरीके से डाइवर्सिफाई करना होगा ताकि उनकी बॉडी के अंदर एसेंशियल अमीनो एसिड जा पाए। तो इस कंडीशन में उन बॉडी बिल्डर के लिए नॉनवेज खाना बिल्कुल करेक्ट होगा। लेकिन अगर वहीं दूसरे साइड उस व्यक्ति के बारे में बात करें जो फाइनेंशियली बहुत स्टेबल है, ऐसे व्यक्ति अगर वो vegetarian को चूज़ करते हैं और बदल बदल करके अपनी डाइट में प्रोटीन के सोर्सेज को ऐड करते हैं तो इससे भी उनकी बॉडी के अंदर सेम अमाउंट में प्रोटीन चला जाएगा। लेकिन ऐसा करने के लिए उन्हें बहुत सारे पैसों को खर्च करना पड़ेगा, क्योंकि डाइवर्सिफाई फूड लेना ईजी नहीं होता, राइट? उसके लिए आपको थोड़े से पैसों को ज़्यादा खर्च करना पड़ता है। तो सिंपल सा लॉजिक है, आपको प्रोटीन की नीड है, आपके पास जो भी सोर्सेज हैं आप उससे प्रोटीन की नीड को पूरा करें, इसमें गलत सही कुछ नहीं होता। और वैसे इस बात को ह्यूमैनिटी के बेसिस पर सोचा जाए तो एनिमल पर जो क्रुएलिटी की जाती है, उसे कट किया जाता है, ऐसा खाना आपकी बॉडी के अंदर जाकर कुछ ना कुछ पार्ट में नेगेटिव एनर्जी को डालता है। I am sure इस बात को तो आप लोग भी जानते होंगे जो लोग नॉनवेज खाते हैं। ऐसी बहुत सारी बातों को साइंटिफिक स्टडी ने भी प्रूवन किया है कि जिस टाइम पर आप लोग किसी भी जानवर को मारते हैं खाने के लिए, उस टाइम पर उस जानवर के अंदर जो डर होता है, जो भी नेगेटिव विचार आपके खिलाफ आते हैं, वो आपकी बॉडी के अंदर जाकर थोड़े अमाउंट में आपकी बॉडी के हार्मोन को डिस्टर्ब करते हैं। तो चॉइस आप लोगों के पास है, आप लोग इस बात को इग्नोर करके नॉनवेज को खा भी सकते हैं या फिर इस बात को नोटिस करके नॉनवेज खाना छोड़ भी सकते हैं। लेकिन हमने यहाँ पर दोनों ही तरीके से बातों को समझाने की कोशिश की है, जो कि बहुत सारी स्टडीज़ में ऐसी बातों को बताया गया है। देखिए, आयुर्वेदिक टेक्स्ट के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो आपके पास ऐसे बहुत सारे नेचुरल सोर्सेज होते हैं जिसे आप लोग अगर बदल बदल कर लेंगे तो आपकी बॉडी के अंदर एसेंशियल अमीनो एसिड बहुत आराम से चले जाएंगे। लेकिन ऐसे लोग जो फाइनेंशियली इतने स्टेबल नहीं हैं, और वो अपनी बॉडी की प्रोटीन की रिक्वायरमेंट को भी पूरा करना चाहते हैं, तो ऐसे लोगों के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है नॉन वेज का। तो इस बात को गलत सही के पैरामीटर पे देखना गलत होगा। ऐसे देखा जाए तो चूना भी हमें नहीं खाना चाहिए, चूना भी एक नॉन वेज का ही पार्ट है, लेकिन वो तो हम लोग खाते ही हैं। ये जो फॉसिल होते हैं उसी से तो निकाला जाता है चूना। तो जब चूना सही है तो ये गलत कैसे, राइट? आई होप आप लोग समझ रहे होंगे। तो किसी को उसके खाने के हिसाब से गलत साबित कर देना ये बिल्कुल गलत है। हाँ, ये ज़रूर है जो नॉनवेज खाने के लिए आप लोग किसी जानवर को मारते हैं ये थोड़ा सा गलत हो जाता है। ऐसा करने से आपकी बॉडी के अंदर कुछ पार्ट में निगेटिविटी तो ज़रूर जाती है। और इस बात को अगर दूसरी तरीके से सोचा जाए तो नॉनवेज खाने की वजह से आपकी अर्थ की हीट भी बढ़ रही है, क्योंकि जितने भी लाइव स्टॉक होते हैं, यानी जो जानवर होते हैं जिनका हम मीट बनाकर खाते हैं, उनको फीड कराने के लिए बहुत सारे अनाज का यूज़ किया जाता है। उस अनाज में काफ़ी सारे इंसान खाना खा सकते हैं। तो अगर कार्बन फुटप्रिंट के हिसाब से देखा जाए तो non vegetarian food global warming के लिए रिस्पॉन्सिबल है। आपको पता है एक केजी मीट को बनाने के लिए 10 से 15 किलो का अनाज वेस्ट करना पड़ता है, बहुत सारे पानी को वेस्ट करना पड़ता है और बहुत सारी अर्थ का पार्ट वेस्ट होता है। प्लस उन जानवरों में से बहुत सारी मीथेन गैस एमिट होती है। तो अगर ग्लोबल वार्मिंग के पर्सपेक्टिव से सोचा जाए तो नॉन वेज फूड की जगह पर आपको vegetarian food का सेवन करना चाहिए। ये बात साइंटिफिक प्रूवन है। इस बात को सुनने के बाद आप में से काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे। उनको लग रहा होगा एक साइड तो हम कह रहे हैं नॉनवेज खाना गलत नहीं है, दूसरे साइड हम कह रहे हैं कि आपको पृथ्वी को बचाने के लिए vegetarian food को फॉलो करना चाहिए। तो आप तो यहाँ पर दो बातें कर रहे हैं, लेकिन देखिए हम आपको वो सभी बातों को बता रहे हैं जिन जिन बातों के बारे में रिपोर्ट पब्लिश की गई है। यहाँ पर हम आपको अपने मन से कुछ भी नहीं बता रहे हैं, बल्कि वो बताने की कोशिश करें जिन पर बहुत सारी रिसर्च हुई है। अब इन सभी बातों को जानने के बाद आप लोग खुद से डिसाइड कीजिएगा आप लोगों को क्या करना है। किसी दूसरे के कहने से आप किसी भी बात को लंबे समय तक फॉलो कर ही नहीं सकते जब तक आप उस बात को अपने मन से ना मान लें। इसलिए आप लोगों को ये सारी बातों को सुनने के बाद जो भी फैसला करना है अपने लिए प्लस अपनी बॉडी के लिए, वो आप लोग कीजिएगा। और हाँ, एक और बात, आपको पता है आप लोग जो भी नॉनवेज खाते हैं अगर वो फ्रेश नहीं होता तो उससे आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारी बीमारियाँ क्रिएट हो जाती हैं और नॉनवेज को पचाना बिल्कुल इजी नहीं होता। वैसे देखिए तो हमारी बॉडी का जो स्ट्रक्चर है वो भी veg diet के लिए ही बना है।
देखिए, आपने जितने भी ऐसे जानवरों को देखा होगा जो लोग नॉन वेज खाते हैं, उनके दो ऐसे केनाइन दांत होते हैं जो नॉन वेज खाने के लिए उन्हें अलाउ करते हैं। लेकिन ह्यूमन बॉडी के अंदर जो दांत होते हैं वो वैसे नहीं होते। यानी इस टाइम पर जिस हिसाब से हम लोगों का लाइफस्टाइल है, इतना काम नहीं करते जैसे पहले के टाइम पर किया करते थे। इस वजह से ये कैनाइन टीथ अपने आप ही नॉर्मल हो गए, जो कि बताता है कि हमारी बॉडी भी ये चाहती है कि हम इस तरीके से नॉनवेज को ना खाएँ। आपको पता है आपकी बॉडी बहुत सारी चीज़ों में आपको इंडिकेट करती है कि आपकी बॉडी के लिए क्या सही है और क्या गलत है। आपकी बॉडी के अंदर जो इंटेस्टाइन है, यानी जो आपकी आंतें हैं, उनके साइज़ में बड़े होने का मतलब भी यही है कि आपको वेज फूड को खाना चाहिए। क्योंकि आज के टाइम पर जो भी कार्निवोरस एनिमल है, यानी ऐसे एनिमल जो मीट मांस खाते हैं, उनकी आंतें हमेशा छोटी होती हैं, क्योंकि मीट मांस को ज़्यादा देर पेट में रखने से वो सड़ने लगता है। इसलिए ऐसे सभी जानवर की आंतों का साइज़ हमेशा छोटा होता है। लेकिन ह्यूमन बॉडी के अंदर जो इंटेस्टाइन है वो समय के साथ साथ बड़ी होने लगी। इससे पता चलता है कि हमारी बॉडी भी यही चाहती है कि हम नॉन वेज को छोड़ करके veg diet को फॉलो करें, क्योंकि अगर हम लोग इस टाइम पर नॉन वेज का सेवन करेंगे तो ये हमारी बॉडी के अंदर जाकर सड़ने लगेगा। क्योंकि हम लोग आज के टाइम पर पहले जैसा काम तो करते नहीं हैं, हमारी वो भाग दौड़ नहीं हो पाती। पहले के लोग तो चलते बहुत थे, लेकिन आजकल तो हम लोग हर जगह बैठे रहते हैं, चाहे वो कार हो या घर हो, हर जगह हम लोग बैठे रहते हैं और इलेक्ट्रॉनिक का यूज़ करते हैं। इस टाइम पर नॉनवेज का सेवन करना आपकी बॉडी के लिए बिल्कुल सेफ नहीं होगा, ये बिल्कुल साइंटिफिक है। इसलिए ऐसे लोग जिनका लाइफस्टाइल सेडेंट्री है, उन सभी को तो हम ये कहना चाहेंगे कि आप लोगों को नॉनवेज का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती हैं। हाँ, इसका सेवन वो लोग कर सकते हैं थोड़े अमाउंट में जो लोग फिज़िकली बहुत एक्टिव रहते हैं, ताकि उनकी बॉडी के अंदर ये ईजिली डाइजेस्ट हो पाए। आई होप आप लोग इसके पीछे का साइंटिफिक लॉजिक भी समझ रहे होंगे। आप सिर्फ ये नहीं समझ रहे होंगे कि आपको नॉनवेज खाने से रोका जा रहा है या इसके बारे में बुराई की जा रही है। नहीं, इसके पीछे बिल्कुल साइंटिफिक रीज़न है। इसके बिहाफ पे ही आपको बोला जाता है कि आपको नॉनवेज खाना चाहिए या नहीं। किसी धर्म को देखकर या किसी की बुराई निकालने के लिए नॉनवेज खाने को मना नहीं किया जाता। इस बात को आप लोग प्लीज़ अपने माइंड में रखिएगा। देखिए, अभी तक तो हमने नॉनवेज के बारे में बात करी, राइट? लेकिन अब हम veg diet के बारे में भी बात करेंगे। veg diet के अंदर ऐसी कौन सी कमियां हैं जिसकी वजह से काफ़ी सारे लोग नॉन वेज की ओर शिफ्ट कर जाते हैं। उसके पीछे कुछ इंपॉर्टेंट रीज़न है। सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न है लैक ऑफ नॉलेज।
जिसकी वजह से बहुत सारे ऐसे vegetarian हैं जो खुद को नॉन वेज की ओर शिफ्ट कर लेते हैं। उनको लगता है veg diet के अंदर प्रॉपर प्रोटीन नहीं मिल पाता, विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो जाती है और भी बहुत सारे मिनरल्स नहीं मिल पाते। लेकिन इस बात में हंड्रेड परसेंट सच्चाई नहीं है। देखिए, veg diet के अंदर भी आपको प्रॉपर प्रोटीन मिल सकता है, यानी जो एसेंशियल अमीनो एसिड होते हैं वो बहुत आराम से मिल सकते हैं। बस आपको अपने फूड को डाइवर्सिफाई करना होगा। आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से दालों का सेवन करना चाहिए, प्लस आपको मिलेट का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा नट्स और सीड का सेवन करिए, डेयरी प्रोडक्ट का सेवन करिए। ऐसा करने से आपकी बॉडी के अंदर वो एसेंशियल अमीनो एसिड बहुत आराम से चले जाएंगे। तो बस आपको थोड़ी सी नॉलेज की ज़रूरत है। सबसे पहले तो आप लोग एक बात को समझिए, आप कभी भी अपनी थाली के अंदर एक फूड को जगह मत दीजिए। आपकी थाली के अंदर हर तरीके से फूड ऐड होना चाहिए, यानी कार्ब्स भी होने चाहिए, फाइबर भी होना चाहिए, प्रोटीन भी होना चाहिए, प्लस विटामिन्स और मिनरल्स भी होने चाहिए। आप सिर्फ ये सोच के नहीं खा सकते कि आपको तो सिर्फ प्रोटीन चाहिए, आपको कार्ब्स नहीं चाहिए, आपको फाइबर नहीं चाहिए। ऐसा करने से आप कभी भी हेल्दी नहीं रह सकते। आपको पता है प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए फाइबर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर आप लोग अपनी डाइट के अंदर प्रॉपर फाइबर नहीं लेंगे तो बॉडी के अंदर प्रोटीन अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा और आपको बहुत सारी प्रॉब्लम होंगी, लाइक ब्लोटिंग की प्रॉब्लम, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम। तो कभी भी आपको एक फूड को सुपर हीरो नहीं बनाना है। आपकी नज़र में वो सारे फूड सुपर हीरो होने चाहिए जो आपकी थाली के अंदर है। आप मिलेट रोटी का इस्तेमाल करिए। एक दिन आप गेहूं की रोटी खाइए तो दूसरे दिन आप ज्वार की रोटी खाइए, तीसरे दिन आपको रागी की रोटी खानी चाहिए। ऐसा करने से आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मिनरल्स और विटामिन्स मिल पाएंगे और आपकी बॉडी के अंदर जितनी भी कमी होगी वो बहुत आसानी से पूरी हो जाएगी। अब बात करते हैं विटामिन बी ट्वेल्व की। काफ़ी सारे लोगों को लगता है vitamin B twelve veg diet में नहीं मिलता है, लेकिन ये भी गलत है। विटामिन बी ट्वेल्व आप लोग vegetarian diet से बहुत आराम से ले सकते हैं। आप लोग फर्मेंटेड फूड को खाइए। फर्मेंटेड फूड के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। प्लस आप लोग दही का सेवन कर सकते हैं, इससे भी आपकी बॉडी के अंदर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी बहुत आसानी से पूरी हो जाएगी। इस लिस्ट में आप लोग ग्रीन मटर की जो दाल आती है उसका सेवन भी कर सकते हैं, उसमें भी विटामिन बी ट्वेल्व बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। तो बस आपको नॉलेज की ज़रूरत है। आपके फूड के अंदर सब कुछ है।
आप लोग सही से उस फूड को कंबाइन नहीं कर पाते, गलत कॉम्बिनेशन के साथ खाते हैं, जिस वजह से आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम होने लगती है। चलिए अब इन दोनों बातों को समझने के बाद अब हम नॉन वेज और वेज फूड को कुछ डिफरेंट पैरामीटर में तोलने की कोशिश करेंगे, जैसे स्ट्रेंथ वाइज, परफॉर्मेंस वाइज। इसके अलावा cognitive function को देखेंगे, प्लस longevity का क्राइटेरिया भी देखेंगे, यानी कौन से फूड को खाने से आपकी लंबी उम्र रहेगी, आप लंबी उम्र तक हेल्दी भी बने रहेंगे। तो इन बेसिस पर हम देखेंगे कि कौन सा फूड सबसे अच्छा है। तो सबसे पहला पैरामीटर होगा स्ट्रेंथ। अगर हम स्ट्रेंथ वाइज देखें कि कौन सा फूड सबसे ज़्यादा अच्छा है, वेज और नॉन वेज, तो देखिए वेज और नॉन वेज दोनों में बराबरी की टक्कर है। दोनों फूड से आपकी बॉडी के अंदर इक्वली स्ट्रेंथ आती है। बस आपने कौन से फूड को सिलेक्ट किया है ये बात इंपॉर्टेंट है। अगर आप vegetarian हैं तो आपको अपने फूड को डाइवर्सिफाई करना होगा, डिफरेंट डिफरेंट फूड को लेना होगा, ताकि आपकी बॉडी के अंदर हर तरीके से रिक्वायरमेंट को फुलफिल किया जा सके। अगर आप लोग Non-Vegetarian हैं तो उसमें भी ये देखा जाता है कि आप नॉन वेज में भी क्या ले रहे हैं, आप चिकन ले रहे हैं, मटन ले रहे हैं, या फिर आप लोग सी फूड का सेवन कर रहे हैं। उस बेसिस पर स्ट्रेंथ को डिसाइड किया जाता है। तो इस पैरामीटर में दोनों इक्वल ही है। सेकेंड पैरामीटर है परफॉर्मेंस का। तो परफॉर्मेंस के हिसाब से अगर खाने को जज किया जाए तो जितने भी कार्निवोरस एनिमल हैं, यानी जो एनिमल नॉनवेज खाते हैं, वो अच्छे से परफॉर्म तो करते हैं, लेकिन उनका stamina सस्टेन नहीं कर पाता, वो कुछ टाइम तक ही अच्छा परफॉर्म कर पाते हैं। वहीं दूसरे साइड अगर हर्बीवोरस एनिमल को कंपेयर करें तो उनकी परफॉर्मेंस लॉन्ग टाइम के लिए अच्छी रहती है। फॉर एग्जाम्पल आप घोड़े को ले लें, घोड़ा घास खाता है और जितनी भी vegetarian चीज़ें होती हैं वो खाता है, राइट? लेकिन घोड़े की परफॉर्मेंस के हिसाब से इसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता, इसलिए इस पैरामीटर में vegetarian food जीतता है। नेक्स्ट क्राइटेरिया है cognitive function, यानी brain function कौन सा फूड अच्छा रखता है। तो देखिए इस लिस्ट में विनर होगा नॉन वेज, क्योंकि नॉन वेज के अंदर फैट होता है जो कि brain function को इम्प्रूव करने के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। तो इस लिस्ट में अगर हम साइंटिफिक बेसिस पर देखें तो नॉन वेज जीतता है। लेकिन अगर हम इस बात को पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी के हिसाब से देखें तो इस पैरामीटर में भी vegetarian food ही जीतेगा। उसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है, क्योंकि नॉनवेज फूड को खाने से आपकी बॉडी के अंदर स्मॉल अमाउंट में निगेटिव वाइब्रेशन एंटर कर जाती है, जिस वजह से इसका इम्पैक्ट आपके ब्रेन पर भी पड़ता है। अच्छा, इस बात को आप लोग खुद सोचिए, अगर आप लोग किसी भी जानवर को मार रहे होंगे तो उस टाइम पर उस जानवर की बॉडी के अंदर डर होगा, प्लस आपके लिए निगेटिव बातें होंगी।
आप किसी को मारने जा रहे हो तो वो आपके लिए कुछ ना कुछ पॉइंट तो निगेटिव सोचेगा ही ना, यानी उस टाइम पर उस जानवर की बॉडी से निगेटिव एनर्जी निकल रही होगी। और अगर आप लोग ऐसे फूड को कंज्यूम करते हो तो वो एनर्जी आपकी बॉडी के अंदर भी जाएगी। तो अगर पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी के हिसाब से देखा जाए तो इस लिस्ट में भी vegetarian food ही जीतेगा। अगर आप लोग अपने vegetarian food के अंदर गाय माता के प्योर देसी घी का सेवन करते हैं तो इससे भी आपका ब्रेन बहुत शार्प होता है। अगर आप लोग अपनी डाइट में वॉलनट लेते हैं, आलमंड का सेवन करते हैं और, और दूसरे तरीके के सीड्स और नट्स का सेवन करते हैं, तो ये सब मिलकर के आपके ब्रेन को शार्प करेंगे और cognitive function को इम्प्रूव करेंगे। तो ऐसा नहीं है कि नॉन वेज फूड के अंदर ही फैट है और वही फैट आपके ब्रेन के लिए अच्छा है। लास्ट में हमारा पैरामीटर है longevity और डिजीज़ के हिसाब से, यानी कौन से फूड को खाने से आपकी लंबी उम्र होती है और आपको बीमारियां भी नहीं होती। तो इस लिस्ट में भी vegetarian food की ही जीत होगी, क्योंकि कई रिसर्च में ऐसा प्रूफ किया गया है कि रेड मीट को खाने से आपकी बॉडी के अंदर cancer सेल्स की ग्रोथ बढ़ती है। प्लस अगर आप लोग रेड मीट नहीं भी खाते हैं, कोई दूसरे नॉन वेज को सिलेक्ट करते हैं, तो अगर वो थोड़ा सा भी बासा होगा तो इससे आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारे टॉक्सिन क्रिएट हो जाएंगे। इसलिए नॉन वेज को खाने से आपकी बॉडी के अंदर बीमारी होने का खतरा सबसे ज़्यादा होता है। तो इन सारे पैरामीटर में जीत होती है vegetarian food की। और vegetarian food के एक प्लस पॉइंट भी है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, फाइटोकेमिकल्स पाए जाते हैं, फ्लेवनॉइड्स पाए जाते हैं, जो आपकी बॉडी के अंदर जाकर डैमेज सेल को रिपेयर करेंगे और आपकी बॉडी की सफाई करेंगे। तो vegetarian food नंबर वन है, आपको इसका सेवन डेफिनेटली करना चाहिए। लेकिन आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो नॉनवेज खाते हैं, तो उनसे हमारी सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग नॉनवेज खाना ही चाहते हैं तो आप लोग प्लीज़ अपने फिजिकल वर्क को बढ़ाएं। दूसरा, जो भी आप नॉनवेज को सिलेक्ट करें वो फ्रेश होना चाहिए। प्लस आपको ये भी इंश्योर करना चाहिए कि आप जिस भी एनिमल का मीट खाते हैं उसे हेल्दी तरीके से फीड किया गया हो, क्योंकि आजकल जो मार्केट में एग मिलते हैं वो भी बहुत ही वर्स्ट क्वालिटी के हो रहे हैं। कमर्शलाइजेशन के चक्कर में बहुत सारे केमिकल का यूज़ किया जाता है और एनिमल के साथ बहुत सारी क्रुएलिटी की जाती है। इसलिए प्लीज़ अगर आप लोग इसे कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने फिज़िकल वर्क को बढ़ाइए, ताकि ऐसा खाना आपकी बॉडी के अंदर जाकर जल्दी से जल्दी डाइजेस्ट हो। ये जितनी देर आपकी बॉडी के अंदर पड़ा रहेगा बहुत सारे टॉक्सिन को क्रिएट करेगा। प्लस अपनी डाइट के अंदर फाइबर रिच फूड की मात्रा को बढ़ा दीजिए।
ऐसा करने से ये आपकी बॉडी के अंदर जाकर बहुत अच्छे से डाइजेस्ट होगा और जितने भी टॉक्सिन ये क्रिएट करता है, फाइबर उन सभी टॉक्सिन को आपकी बॉडी से फ्लश आउट कर देगा। इसलिए ये छोटी छोटी बातों को प्लीज़ ध्यान रखिए। अच्छा, एक बात बताइए, आप लोगों को क्या लगता है इंडिया में ऐसे कितने परसेंट लोग होंगे जो वेज फूड को खाते होंगे? आप लोग सोच रहे होंगे सेवेंटी टू एटी परसेंट होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। इंडिया में अगर हम vegetarian की बात करें तो ऐसे लोगों की संख्या बहुत कम है। थर्टी सेवन, थर्टी एट परसेंट ही ऐसे लोग हैं जो vegetarian food को खाते हैं, बाकी सब नॉनवेज को खाते हैं। तो आप लोग खुद सोचिए, इतने सारे नॉनवेज को प्रोड्यूस करने के लिए कितनी ज़्यादा क्रुएलिटी की जाती होगी एनिमल के साथ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसका प्रोडक्शन किया जा सके। तो I hope आप लोग इन सभी बातों को अच्छे से समझ पाए हों। अब आप लोग खुद ही डिसाइड कीजिए आप लोगों को वेज फूड खाना है या नॉन वेज फूड खाना है। इस बात पर हम फोर्स नहीं कर सकते, लेकिन हमने इसके प्रोज एंड कॉन्स दोनों को ही बताने की कोशिश की है। प्लस एक और छोटी सी नॉलेज जो आपको समझनी होगी, आप में से जो लोग भी Non-Vegetarian food को खाते हैं उन्हें अपनी पानी की मात्रा को बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि नॉनवेज से जो आपकी बॉडी के अंदर प्रोटीन मिलता है उसे डाइजेस्ट करने के बाद जो बायो प्रोडक्ट बचता है यूरिया के रूप में, उसे आपकी बॉडी से एक्सक्रीट कराने के लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। इसलिए ऐसे सभी लोग जो नॉनवेज खाते हैं उन्हें अपनी पानी की मात्रा को बढ़ा देना चाहिए, नहीं तो उनकी बॉडी के अंदर यूरिया की मात्रा बढ़ जाएगी और उनको गाउट जैसी प्रॉब्लम हो सकती है, यूरिक एसिड की प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन वहीं अगर हम दूसरे साइड vegetarian food को देखें तो vegetarian food के अंदर सबसे ज़्यादा होते हैं carbohydrate. एक ग्राम कार्ब आपकी बॉडी के अंदर तीन ग्राम पानी को स्टोर करके रखता है। इसलिए ऐसे लोग जो vegetarian food को खाते हैं उनकी बॉडी अच्छे से हाइड्रेट रहती है और उस हाइड्रेशन का असर उनकी बॉडी के दूसरे पार्ट पर भी पड़ता है। उनकी बॉडी के सभी पार्ट हेल्दी रह पाते हैं। सो फ्रेंड, इस वीडियो को यहीं पर स्टॉप करते हैं, नहीं तो ये नॉन वेज और वेज की जो जंग है वो कभी नहीं रुकने वाली। So friend, that is it for the day. I hope you like my session. If you really like it, then please subscribe it and share with your friends and family members. Till then, stay safe, stay healthy. Have a good day.